आ यह स्थुडेंट्स तोडेश टॉपिक इस सफ्टुएर के बारे में पढ़ेंगे सफ्टुएर जानने से पहने सबसे पहने यह जानेंगे कि प्रोग्राम क्या होता है ठीक है इसे टॉप इंस्ट्रक्शन इस कॉल्डे प्रोग्राम कोई भी इंस्ट्रक्शन का एक सेट होता है जो कि प्रोग्राम होता है अब हम जदी बात करते हैं कि सॉफ्ट्वेर की तो एक ग्रूप आफ प्रोग्राम्स मेंक्स एक सॉफ्ट्वेर बहुत सारे प्रोग्राम्स मिलकर एक सोफ्ट्वेर बनाते हैं हैं अब शौफ्ट्वेर के बिना आप हमारा का प्प्यूटर चल नहीं सकता है इसलिए hardware parts शिर्फ hardware parts रहा जाएगा इसलिए software होना जरूरी है जो software is divided into two parts फर्स्ट वन is system software second one is application software अब system software और application software दू भागों में software को डिवाइड किया गया है system software वो software है जो की system system computer systems को चलाने में मदद करता है जैसे इसका example हो गया यह further three categories में डिवाइड किया गया है system software को operating systems language processors and utility software जो operating systems होता है हम जानते हैं उसको OS कहते हैं जैसे Windows operating system Linux operating systems DOS operating system Mac and TOS तीक है जो Apple का होता है Mac OS इसको कहते हैं यह सब Unix operating system language processor language processors का यूज क्या होता है जो हम C C++ यूज करते हैं तो machine language में convert करने के लिए प्रोग्राम को एक language processors का यूज करते हैं जिए कि इस language processor तीन रखा होता है assembler compiler and interpreter यह तीनों क्या करते हैं convert करता है मैं यह जो computers के कोन को प्रोग्राम स्पोर्ट को machine language में जो की computer समझ सकता है utility software utility software के अंतरगत आता है कि computers के अंदर बहुत साले utility software inbuilt होते हैं कुल कुल से software होते हैं जैसे की disk cleanup हो गया ठीक है check disk हो गया defragmentation हो गया यह सभी utility software के अंतरगत आते हैं तो यह already सब system software जब operating system install करते हैं तो utility software उसके अंदर आता है utility software के अंतरगत आपका control panels भी आ जाता है जिसने बहुत सारे चोटे-चोटे utility software होते हैं अब हम बात करेंगी system software के तो हो गया अब application software के अप्लिकेशन software के अप्लिकेशन software को फर्दर डिवाइड़ेट किया गया है दो बागोमी एक general purpose application software दुजरा specific purpose application software general purpose application software के अंदर रगत आ गया जिस database management system की बात करते हैं Excel की बात करते हैं MS Word की बात करते हैं यह हो गया general purpose application software जो की inbuilt है उसको तयार किया गया है इस तरह से कि वो उस पर पर्टिकुलर उतना ही वर्क कर सकते हैं जितना की उसमें options दिया गया है अब आते हैं specific purpose application software जो software जो की specifically design किया गया है किसी organization से ले किसी जैसे हम बात करें कि अभी educational software जो इतना भी तयार हो रहा है तो वह specific purpose application software है जिसमें की वो सारे features दिये गये हैं जो की ऑर्गनाजेशन इंसिचूट को आवशक्ता होगी जर्रत होगी उतना ही दिया गया उससे ज्यादा नहीं दिया गया है तो इसको कह सकते हैं specific purpose application software में क्या होता है कि वह हम अपने नीट्स के according कस्टमाइज कर सकते हैं उसको इसी को आब हम आगे further definition छोटा छोटा इसका प्रहें ही थाइंग